साल 2015 बांग्लादेशी मूल की एक ब्रिटिश नागरिक शमीमा बेगम, जिसकी उम्र उस समय महज 15 साल थी, वो अपने दो दोस्तों के साथ ब्रिटेन से भागकर सीरिया पहुंच गई। कारण ISIS में शामिल होना। कहा जाता है कि शमीमा ब्रिटेन में पढ़ाई कर रही थी। इसी दौरान वे सोशल मीडिया के जरिए ISIS से जुड़े कुछ लोगों के संपर्क में आई और तुर्की के रास्ते सीरिया चली गई। वह ISIS में शामिल होने के कठोर मकसद से उस उम्र में ही भाग गई थी। वहां पहुंचकर शमीमा ने सिर्फ 10 दिन के अंदर ही एक डच नागरिक यागो रिएडिज से शादी कर ली थी। बताया जाता है कि यागो भी ISIS से जुड़ा हुआ था, जिससे उसे 3 बच्चे हुए, लेकिन एक भी बच्चा जिंदा नहीं बच सका। इसके बाद जानकारी मिली कि 2019 में ISIS के खात्मे के लिए चलाए जा रहे ऑपरेशन के बाद शमीमा को हजारों लोगों के साथ सीरिया के एक शिविर में भेज दिया गया था, यानी कि रेफ्यूजी कैंप में। फिलहाल वो 2019 से उसी शिविर में रह रही है। संभवतः शमीमा को पता चल गया था कि जिस ब्रिटेन से वो अपने परिवार को छोड़कर वहां आई वो उसकी कितनी बड़ी गलती थी। लेकिन अभी तो ये महज शुरुआत थी। फरवरी 2019 में ब्रिटेन के तत्कालीन आंतरिक मंत्री साजिद जाविद ने शमीमा को राष्ट्रीय सुरक्षा के प्रति खतरा मानते हुए उनकी ब्रिटिश नागरिकता रद्द कर दी थी। सरकार ने कहा था कि शमीमा के इतने समय तक आतंकवादियों के पास रहने के चलते देश के लिए खतरा पैदा हो सकता है और उनका इस्तेमाल जासूसी के लिए भी किया जा सकता है। इसके बाद शमीमा की मुश्किलें और बढ़ती चली गई। उसने शायद सोचा भी नहीं होगा कि ISIS में जाने का मकसद उसे अपने ही देश में राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा घोषित कर देगा। एक ट्रिब्यूनल ने फरवरी 2020 में फैसला सुनाया कि शमीमा बेगम की नागरिकता वापस लेना वैध था क्योंकि वो वंशानुगत यानी कि मूल रूप से बांग्लादेश की नागरिक थी। फैसले में कहा गया था कि ऐसे में उनकी ब्रिटिश नागरिकता वापस लेने से वो राज्य विहीन नहीं हो जाएंगी। हालांकि बांग्लादेश ने कहा कि ऐसा नहीं है, उन्हें बांग्लादेश आने की इजाजत नहीं दी जाएगी। यानी कि शमीमा को सीरिया में ही रहने पर मजबूर होना पड़ा। ब्रिटेन से भी गई और बांग्लादेश से भी। बीते साल भी शमीमा ने नागरिकता वापस पाने के लिए आवेदन किया। शमीमा ने कहा था कि वो अपनी मर्जी से नहीं बल्कि तस्करी करके सीरिया भेज दी गई। उसने इसके खिलाफ स्पेशल इमिग्रेशन अपील्स कमीशन यानी कि SIAC में अपील दायर की थी, जिसे खारिज कर दिया गया था। शमीमा के वकीलों ने कहा था कि ये पता लगाना ब्रिटेन सरकार की जिम्मेदारी है कि उसका कोई नागरिक सीरिया कैसे पहुंच गया और नागरिकता रद्द करने के फैसले पर पुनर्विचार किया जाना चाहिए। इस मामले को खारिज करते हुए अदालत के मुख्य न्यायाधीश ने कहा था, ये तर्क दिया जा सकता है कि बेगम के मामले में निर्णय कठोर है और वे अपने दुर्भाग्य की लेखिका खुद हैं, लेकिन कोर्ट का काम किसी भी दृष्टिकोण से सहमत या असहमत होना नहीं है। हमारा कार्य यह आकलन करना है कि क्या नागरिकता छीने जाने का निर्णय गैरकानूनी था? हमने निष्कर्ष निकाला है कि यह गैरकानूनी नहीं था और अपील खारिज की जाती है। अब फरवरी 2024 में भी उन्होंने इसके खिलाफ अपील दायर की, लेकिन ब्रिटिश अदालत ने अपने उसी फैसले पर कायम रहकर शमीमा की अपील को खारिज कर दिया। आपको बता दें कि ब्रिटेन में राष्ट्रीय सुरक्षा चिंताओं को देखते हुए ऐसे कदम अक्सर उठाए जाते हैं जिसके तहत शमीमा की नागरिकता गई। तो जिस प्रकार शमीमा 2015 में महज 15 साल की उम्र में ISIS में शामिल होने के कठोर मकसद को लेकर के वहां गई, उसका खामियाजा उन्हें किस प्रकार भुगतना पड़ा ये अब वो स्वयं जानती है। फिलहाल वैसे आपको क्या लगता है कि क्या भारत में भी नागरिकता खत्म किए जाने को लेकर के ऐसे कदम उठाए जाने चाहिए? हमें कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताएं।
VK NEWS, राष्ट्र के नाम।